चार शराबियों के बीच में रह रहे हो तो आने वाले दिनों में पांचवें शराबी आप होगे, क्योंकि वो ऐसा माहौल ही होता है जो कि आपको वो एम्पावरमेंट में अपनी तरफ खींचता है। मैं आपको एक कहानी सुनाने वाला हूँ जिसे सुनकर आपको अच्छा लगेगा। एक जंगल में एक बहुत बड़ा पेड़ होता है, उस पेड़ के ऊपर एक बाज का घोंसला होता है और उस पेड़ के जस्ट नीचे एक मुर्गी का भी बसेरा होता है उस पेड़ के। तो होता क्या है कि एक दिन उस जो बाज का जो अंडा होता है वो ऊपर से गिरकर नीचे मुर्गियों के अंडों में शामिल हो जाता है। अब आने वाले कुछ दिन फूटते हैं तो उनमें क्या है, घुल मिल जाता है। अब वो उन्हीं के साथ रहता है, वो उन्हीं के जैसा बर्ताव करने लगता है, है ना। तो एक दिन वो ऊपर देख ही रहा था तो शानदार एक बाज उड़ रहा था। तो उसने कुछ मुर्गियों से पूछा कि भाई ये जो ऊपर पक्षी उड़ रहा है इतने अच्छा उड़ रहा है, हम क्यों नहीं उड़ सकते? तो जवाब ये है कि मुर्गियों ने कहा कि हम इसलिए नहीं उड़ सकते कि हम मुर्गियां हैं, वो एक बाज है, वो एक शानदार पक्षी है। तो वो उनकी बात मान लेता है और मानकर वो अपनी लाइफ में सबसे बड़ी गलती ये करता है कि वो अपने आप को कभी पहचान ही नहीं पाता है कि वो भी एक बाज है। तो कहते हैं कि जैसी रंगत होती है वैसी संगत होती है, है ना। तो सवाल ये उठता है कभी किसी मुर्गियों की मत सुनो, अपने मन की करो, अपने दिल की करो, क्योंकि आप जो कर सकते हो लाइफ में कोई दूसरा इंसान कतई नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। आपके जैसा इंसान दुनिया में हो ही नहीं सकता। आपके जैसा एक फिंगरप्रिंट भी अगर दुनिया में मिले तो बहुत ही यूनिक बात होती है कि मिल जाए, by chance by the way नहीं मिलता है, है ना। If you are bested in your class you are in wrong class. अगर आप किसी अच्छे क्लास में पढ़ रहे हो और अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हो और उसमें सब मूर्ख हैं तो आपकी ग्रोथ नहीं हो सकती। Because इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि उसमें क्या है, मूर्खों का मूर्खों जैसा बात करना और फिर मूर्खों में आपका भी मूर्खों जैसा ही बर्ताव करना। अगर आप किसी अच्छे क्लास में हो जिसमें अच्छे अच्छे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं और अगर आप एक मूर्ख की तरह उसमें चले गए तो हो सकता है पहले मूर्ख आप ही हो, लेकिन पहले व्यक्ति भी आप ही होगे उसमें सबसे ज़्यादा सीखने वाले। तो सवाल ये होता है कि उन व्यक्तियों के साथ मत रहिए जो मूर्ख हैं, उनके साथ रहिए जो आपसे ज़्यादा ग्रोथ कर रहे हो, ज़्यादा स्मार्ट हो। अगर आप अपने आप में ये समझ रहे हो कि मैं मूर्ख हूँ, मैं उन लोगों में नहीं रह सकता, तो आप उन लोगों में रहिए क्योंकि आपकी वहीं ग्रोथ हो सकती है। ऐसा एम्पावरमेंट बनाइए जहाँ आपकी ग्रोथ हो, है ना। तो इस वीडियो के लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आपको बात मेरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस भाई को भी सपोर्ट करें। Thank you so much.